So hello everyone, my name is Prince and फिर से एक नई वीडियो में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Kenacort injection के बारे में। सो गाइस ये जानेंगे कि इस Kenacort injection का यूज जो है हम किन किन कंडीशन में करते हैं, इसके मार्केट में प्राइस क्या होते हैं, इसके साइड इफ़ेक्ट क्या हो सकते हैं और जो है इसे किन कंडीशन में पेशेंट को दिया जाता है और किन कंडीशन में नहीं दिया जाता है। सो गाइस टाइम वेस्ट न करते हुए हम जानकारी को शुरू करते हैं। दोस्तों इससे पहले बता दूं कि यह वीडियो सिर्फ और सिर्फ जो है एजुकेशनल पर्पज़ के लिए बनाई गई है। यदि आपको कोई बीमारी है तो उसके लिए हमेशा अपने नियरेस्ट डॉक्टर के देखरेख पर ही ट्रीटमेंट लेना होता है, इसे खुद से ट्राई नहीं करना है। गाइस बात करें हम Kenacort 40 mg injection के यूज़ के बारे में तो इसके बहुत सारे यूजेज होते हैं। गाइस सबसे पहले हम बात कर लेते हैं Kenacort injection के इंग्रेडिएंट्स के बारे में कि इसमें कौन सा साल्ट होता है। दोस्तों इसके इंग्रेडिएंट्स की बात करें तो इसमें triamcinolone मिला होता है। और बात करें इसके यूज़ के बारे में तो इसके बहुत सारे यूसेज होते हैं। यदि आपको स्किन संबंधित रोग है तो ऐसी कंडीशन में भी इसका यूज किया जाता है। और दोस्तों Kenacort injection का जो यूज़ है स्किन एलर्जी में किया जाता है। यदि आपको अचानक से आपकी स्किन में चट्टे वगैरह पड़ जाते हैं या फिर अचानक से खुजली जैसा होता है तो भी इस इंजेक्शन का प्रयोग किया जाता है। और दोस्तों इस इंजेक्शन का प्रयोग जो है यदि आपको स्मॉल इंटेस्टाइन या फिर कॉलन में स्वेलिंग है तो ऐसी कंडीशन में भी इसका प्रयोग किया जाता है। यदि आपको बालों में रूसी हो गए है या फिर जो है आपको बाल बहुत ज़्यादा झड़ते हैं तो ऐसी कंडीशन में भी इसका प्रयोग किया जाता है। और गाइस Kenacort का जो यूज़ है वो स्किन संबंधित रोग में सबसे ज़्यादा किया जाता है। यदि आपको जो है सोराइसिस है, डर्माटाइटिस है या फिर आपको एक्नीज वगैरह है, फेस में मुहासे वगैरह आ जाते हैं या फिर आपके बॉडी में बॉयल्स आ जाते हैं, फुंसियाँ आ जाती हैं, तो ऐसी कंडीशन में भी आप इसका जो है यूज कर सकते हैं। इसका भी डिजीज़ में भी आप इसका यूज कर सकते हैं। इसका भी डिजीज़ में भी ये काफ़ी अच्छा वर्क करता है। और भी दोस्तों इसके बहुत सारे यूजेस हैं। यदि आपके फेफड़ों में स्वेलिंग आ गई है तो ऐसी कंडीशन में भी जो है Kenacort injection का यूज किया जाता है। श्वास संबंधित रोग में भी Kenacort injection का प्रयोग किया जाता है, क्योंकि दोस्तों श्वास संबंधित रोग ज़्यादातर एलर्जिक कंडीशन से होते हैं, तो ऐसे सिचुएशन में भी हम Kenacort injection का यूज कर सकते हैं। और गाइस Kenacort injection का जो यूज़ है वो अर्थराइटिक पेशेंट में भी करवाया जाता है। यदि किसी पेशेंट के जोड़ों में पेन बना रहता है तो ऐसी कंडीशन में भी हम Kenacort injection का यूज कर सकते हैं। और गाइस Kenacort injection का जो यूज़ है यदि आपके जो है आंखों में जलन जैसा महसूस होता है तो भी आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। यदि आपको गाउट संबंधित डिजीज़ है तो भी कर सकते हैं, एक्जिमा है तो भी कर सकते हैं। यदि आपके जीभ में छाले वगैरह आ गए हैं तो भी इसका प्रयोग कर सकते हैं। और दोस्तों बात करें हम इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में तो इसके बहुत सारे साइड इफ़ेक्ट भी होते हैं, जैसे कि आपके बॉडी में स्वेलिंग आ जाना, चक्कर आना, सर दर्द होना, नोजिया होना या फिर वोमिट हो जाना, ये जो है इसके साइड इफ़ेक्ट होते हैं।
अब गाइज हम बात कर लेते हैं कि इसे किन कंडीशन में पेशेंट को दिया जाता है, किन कंडीशन में नहीं दिया जाता। यदि हम बात करें फीमेल्स के बारे में तो यदि फीमेल्स प्रेग्नेंट हैं तो ऐसी कंडीशन में प्रेग्नेंट लेडी को इसका यूज नहीं करवाया जाता है। यदि दोस्तों कोई मदर है वो ब्रेस्ट फीडर है यानी अपने बच्चों को दूध वगैरह पिलाती है तो ऐसी कंडीशन में भी हम इसका यूज नहीं करवाते हैं। और गाइज आपको बता दूं कि इसका यूज जो है यदि आपका बीपी लेवल बहुत ज़्यादा बढ़ा हुआ है तो ऐसी कंडीशन में भी इसका प्रयोग नहीं करवाना है। यदि कोई पेशेंट ड्रिंक वगैरह करता है और उसने मादक पदार्थों का सेवन भी करके रखा है तो ऐसी कंडीशन में भी हम इस इंजेक्शन का प्रयोग नहीं करवाते हैं। और गाइस आपको बता दूं कि इस इंजेक्शन का ट्रायल खुद से नहीं करना है, इसका प्रयोग हमेशा अपने नियरेस्ट डॉक्टर और डॉक्टर के सलाह पर ही किया जाता है। बात करें दोस्तों इस इंजेक्शन के डोज के बारे में तो इसका जो डोज है वो इंट्रामस्कुलर के रूप में पेशेंट को दिया जाता है, यानी यह सिर्फ मांस में ही पेशेंट को लगाया जाता है। अडल्ट की बात करें तो अडल्ट में इसे 1 ml दिया जाता है। यदि बच्चे की उम्र जो है 5 साल के ऊपर है, यदि बच्चा 6 साल है तो इसको अप्लाई किया जा सकता है। लेकिन दोस्तों आपको बता दूं कि इसका प्रयोग जो है सिर्फ और सिर्फ जो है डॉक्टर सलाह अनुसार ही करना चाहिए या फिर डॉक्टर से ही करवाना चाहिए, इसे खुद से ट्रायल नहीं करना चाहिए। सो दोस्तों I hope कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। यदि फिर भी आपके मन में कोई कन्फ्यूज़न है, कोई सवाल है तो बेशक आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके अपने सवाल पूछ सकते हैं। तो फिर मिलता हूँ मैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद एंड बाय बाय।